आए मन में काईसे आए जब पूस्वा लहर शुरूर वहा थो हम कोविट के व्लेंटियर्स का ट्रणिंग कर रहे हो और जारखन में 24 अज़ाद कोविट व्लेंटियर्स का ट्रणिंग गया जब वो गाउं में घये तो गाओं के जो गरीब थे उपुले मेरे बच्चों का सिच्छा का क्या होगा मेरे रोजगार करते हैं तो हम लोगों ने प्राथमिक सिच्छा का सर्वे करते हैं और सर्वे करके उसको सरकार को देखे हैं और सरकार से डिमांड करते हैं हम लोगों ने सर्वे प्राथ्मिक सिच्छा का सर्वे करना सुरूर किया और जब गाउं में गया तो हम देखे किनके भी सर्वे की तो एक दम गाउं के आदिवासी परिवार, अनुसुची चाती के परिवार, मायनोर्टी परिवार और जो आर्थी कुरूप से पिछड़े परिवार हम देखे एकन परिवार है माता पिता और बच्चे और उनका इनकम अठाईसों से तीन सो जब हम उसके स्कूल का हालत देखे, आउनलाइन पढ़ाई का, तो यह पता चला कि 93% लोगों के पास कोई मोबाईल नहीं है, यह इस्तिती थी 93% के पास, तो बच्चों से पूछे कि किस के मोबाईल से पढ़ते हैं, तो 35% बच्चा बोला कि हम माता पिता के मोबाईल से पढ़ते हैं, लेकिन जब मोबाईल होता है तब पढ़ते हैं, जब मोबाईल नहीं होता है तो नहीं पढ़ते हैं, इसका मतलब ऑनलाइन पढ़ाई जो है पूरा के पूरा फिर हम लोगों ने पूछा कि सिच्छक से एक महिना में कितना बार मुलाकात हुआ, 65 परजिसत बच्चा बोला एक बार भी मुलाकात नहीं हुआ, उसका रेस्ट बच्चा बोला कि कभी-कभी मुलाकात हुआ, फिर हम लोगों ने जाच करके देखा 1-8 कलास के बच्चों का क् कि वो जो पढ़े थे भी भूल गए फिर हम लोगों ने उनके परिवार के परिवार से पुछा कि आप क्या चाहते हैं इसकूल बंद रहे कि इसकूल खुल है 95% मने परिवार बोला कि इसकूल खुलना चाहिए तो हम लोग यह जो सर्वे आजा है उस सर्वे के फाइंडिंग के आधार करें कल हम सिच्छा सचीव से और सिच्छा सचीव को हम बोले कि यह फाइंडिंग है आपको जो है प्रोटोकल मेंटेन करके इसकूल खुलना चाहिए और इसकूल खुलने के पहले जो है इसकूल का साफ सपाई करना चाहिए और पहला क्लास को दो दिन करिए दूसरा क्लास को ती यह सिचुएशन है पेंडामिक का सिर्फ यह जारखन राच्य का सिचुएशन नहीं है हमारा जो भारत ग्यान विज्ञान समीती है वो देश के